अनूपपूर जिला मुख्याले में अखिल भारती कुर्मी समाच जिलाई काई अनूपपूर द्वारा 31 अक्टूबर को अखंट भारत के निर्माता भारत त्रत्न लोहपूरु सरदार वल्लब भाई पटेल की 144 वी जयनती के अवसर पर विशाल बाईक राली एवं समान समारोह मंचिय कारेक्रम का आयोजन किया गया जिसमें दोपहर 12 बजे इंदीरा चौक कटल गेट की पास समाज के लोगों का एक त्रीक रण हुआ एवं बाईक राली राश्ट्री लेकता दिवस के रूप में प्रारंब होकर नगर भ्रमन करते हुए सरदार वल्लब भाई पटेला मरहे भारत माता की जयके गग्न भेदी नारे लगाए गए तत्पशाध राली का समापन कर स्वासायता बवन पूर में मंचिय सामाजिक कारिक्रम एवं सम्मान समारोह का आयोजित किया गया जिसमें सर्विकूर्मी समाज से संबंधित परिचर्चा एवं प्रतिष्ठित ख्याती प्राप्त व्यक्ति एवं प्रतिभाशाली छात्र चात्राओं का सम्मान समारोह भी आयोजित किया गय कारेक्रमे मुख्य अतिती डॉक्टर राम नरेश पत्टेल प्राचारी समकक्ष डिप्टी डायरेक्ट्र सामाजिक नियाएवा निश्रक्त जन कल्यान विभाग जबलपूर एवं मुद्रिका प्रसाद पत्टेल मुख्य कारिपालन अढिकारी जनपत पंचायत एवं डॉक् कित साले अनूपपूर उपस्थित रहें। कारिक्रमे क्षित्य सामाजिक जन्वरी बहुत आयत में उपस्थित रहे। अनूपपूर सिले सिभूपेंद पटेल की रेपोर्ट सिले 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 स्थित रहें। कित बादे रहे थीडिए रहें। अशाशा मुझे लें आजा विजाना में राजो है, वो लाइप है, नाचलें से वाईपने से, अन्लाजों के द है चम्सिभाशी ती नहीं करता! चम्सिभाशी ती नहीं करता! शुरा पटेलकार रिवे दाशन माई रखें, बुलेट गड़ी पेठें बोडीकार में, बेठें बीकार में आज आपके द्वारा सरदार बनलब भाई पटेल जी जहिंती मनाई गई, इसमें पुर्मी समाज के घनिष्ट वरिष्ट छोटे बड़ो का सब्सायोग रहा तब जाकर के आज करकम साफल हो पाया है और पिछले वर्स की भाती, इस वर्स जो है अधिक उत्ता देखने को मिली है लोगों में और ये कारकम आगामी वर्सों में भी नए तरीके से, नए रूपरेखा से, नए दिसानिव देश में लेकर के आपन भवे तरीके से आयोजन करेंगे और मैं उन लोगों को भी धनवाद देता हूँ, जो इस कारकम में मतलब कोने कोने से पहुँचकर हर गाउं से पहुँचकर इस कारकम को सफना बनाने का प्रयास किया है साथ में जुमुक अतिती वर विशिष्ट अतिती थे, जो अपना दूर दराज से आयो हुए थे और उनकों जो है तो मैं धनवाद देता हूँ, कि उन्होंने अपना कीमती समय निकाल करके हमारे कारकम में सहयो कुरदान किया तब कहीं जाकर के हमारे कारकम सफाल हो पाया है